सोशल मीडिया के माध्यम से विदेश भेजने के नाम पर थगी करने वाले गिरोह का परदाफास तीन विप गिरफतार, लेप्टॉप, प्रिंटर, मुबाइल फोन आदी बरामद दिना कठारह फरवरी 2021 को वादी प्रमोद कुमार वर्मा पुत्र रमान वर्मा ग्राम सोहनपूर थाना बंकटा जनपत देवरिया द्वारा इस आशय की तहरीर उपलब्ध कराई गई की दिनन 25 अक्टूबर 2020 को वादी द्वारा फेस्बुक पर रीना कंसेल्टी आफिस के व अब्योग विरूब्ध रीना कंसेल्टी आफिस के कमरचारियों के विरूब्ध पंजीकृत कर विवेचना की जा रही है। पुलिस अधीक्षक देवरिया द्वारा उप्ठगी करने वाले गिरोग के परदाफाश एवं अभ्यूक्तों की गिरफतारी हेतो प्रभारी साइवस सेल्डेवरिया एवं थानाधिक्ष बंकटा को निर्देशित किया गया था, जिसके क्रम में आज दिनन 25 फरवरी 2021 को प प्रभारी साइवस सेल्डेवरिया वा थानाधिक्ष बंकटा की संयूप पुलिस टीम द्वारा अभ्यूक्तों की गिरफतारी हेतो प्रभार्मन शील थे की मुखविर की सूचना पर अकटी वजार से तीन व्यक्तियों को पकड़ा गया जिनके द्वारा अपना नाम पता अजित यादब पुत्र शिवनरायन यादब ग्राम मुहम्मद पूर थाना ब्रेसर जनपद गाजीपूर सत्यपाल राजभर पुत्र सत्यनरान राजभर ग्राम महड़ थाना कासिमाबाद जनपद गाजीपूर सलमान खान पुत्र समसाद खान ग्राम सुन बरसा थाना कास पकड़े गए व्यक्तियों के पास से दो अदद लैक्टॉप, एक अदद स्कैनर मशीन, एक अदद मानीटर, चार अदद मोबाइल फोन, एक अदद कार्ड रीडर, दो अदद माउस, एक अदद बायोमेट्रिक मशीन वर 1400 रूपे नग बरामत किया गया. बरामत समान के फलस्वरूप पकड़े गए व्यक्तियों से कड़ाई से पूछ ताच करने पर उनके द्वारा बताया गया कि हम लोगों द्वारा एक रीना कंसिल्टी कंपनी के नाम से सोशल मीडिया के विभिन प्लैटफार्मों पर लोगों को विदेश भेज कर नौकरी काने का विध्यापन भेजते हैं जिस पर लोगों द्वारा फोन करने पर उनको अपने जहांसे में लेकर उनसे विदेश भेजने के लिए विजा एर टिकट आधी है तो रूपे विभिन बेंट के खातों में मंगा लिया जाता है ततपश्चात रूपे प्राप्त होने के मुबाइल फोन बंद कर लिया जाता है हम लोग एक जगह नहीं रहते हैं घुंग घुंग कर विभिन स्थानों से ठगी का कार्य करते हैं इसी प्रकार अभियुक्तों द्वारावादी के साथ ठगी करने तथा फरजी विजा उपलब्द कराये जाने की घटना का इकबाल कि किया गया साइबर टीम द्वारा बरामद लैप्टॉप मुबाइल फोन की जाच से उक्त गिरो द्वारा और लोगों से ठगी किये जाने के संबंद में जाच की जा रही है पुलिस टीम द्वारा अभियुक्तों को गिरफतार करते हुए नियमानुसार विधिक कार्यवाही की जा रही है